जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, नौ दिन अपने घर में माता काली के इस मंत्र का जाप करें और ये चार चीज़ चढ़ाएं जो जो मैं वीडियो में बताऊंगी। माता आपके पास खुद आने लगेगी और आपको सब बताना भी शुरू कर देगी। जी हाँ भक्तों, जिन लोगों के पास माता पहले आती थी, बातें करती थी, सब कुछ बताती थी, और अब ऐसा क्या हो गया कि ना तो माता आती है ना ही कुछ बताती है। इस तरह की चीज़ें भी कुछ लोगों के साथ होती हैं। अब आपके साथ किसी भी तरह की चीज़ हो, लेकिन जो मैं आपको नौ दिन की पूजा बताने जा रही हूँ, ये नौ दिन अपने घर में आपको माता काली की पूजा करनी है। और जो मैं मंत्र बताने जा रही हूँ माता का बीज मंत्र, उस मंत्र को आपको जपना है और वो भी चार चीज़ें आपको चढ़ानी है। जो जो मैं बताऊंगी वही चीज़ें चढ़ाते वक्त आपको इस मंत्र का जाप करना है। जैसे ही आप इस मंत्र का जाप करेंगे, उसके बाद नौ दिन के अंदर अंदर आप खुद देख लेना कि माता काली आपके शरीर में खुद ही आने लगेगी। आपको कहीं नहीं जाना, किसी से नहीं पूछना, कहीं नहीं भटकना, आप अपने आप माता का चमत्कार देखेंगे कि माता की जो शक्ति है वो आपके पास खुद चल के आएगी और जो आपको चीज़ें दिखानी शुरू करेंगी वो आपको खुद दिख जाएगा अपने आप। और माँ जो अपने सैंध रूप में आपको दर्शन देगी तो सब कुछ आपको अपनी आंखों से इस पूजा का चमत्कार अपने आप दिखने लगेगा। तो चलिए भक्तों, मैं आप सभी को पूरी जानकारी के साथ ही इस वीडियो में बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहती हूं। अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुंचे। और आपको वीडियो को देखना है लास्ट तक। अगर आप इसे लास्ट तक देखते हैं तभी आपकी समझ में आएगा, अगर आप आधी अधूरी वीडियो देखोगे तो आपकी समझ में कुछ भी नहीं आने वाला है। तो देखिए, आप लोगों को ये पूजा करनी है नौ दिन तक, ठीक है। और नौ दिन तक ये पूजा आप कभी से भी कर सकते हैं, कोई से भी दिन से इसकी शुरुआत कर सकते हैं। नौ दिन तक आपको करना क्या है, सुबह स्नान करके सबसे पहले सूर्य देव को जल चढ़ा के, काली माता को जल चढ़ा के, भगवान शिव को जल चढ़ा के, फिर अपने घर के मंदिर में माता की देसी घी की जोत जगाएं। और देसी घी की ही जोत जगानी है और जोत जलाने के बाद उसके अंदर दो लौंग का जोड़ा ज़रूर डालना है। फिर उसके बाद आपको लगानी है धूप बत्ती, अगरबत्ती, जो भी आप दोनों में से लगाना चाहते हैं, ठीक है। ये करने के बाद आपको क्या करना है, फिर आप लोगों को चार पांच कपूर जलाने, ठीक है। चार पांच कपूर जला के सबसे पहले माता को भोग में आपको चार ये जो चीज़ें हैं मैं बताऊंगी। पहली चीज़ में आपको सूखा गोला माता को सबसे पहले चढ़ाना है, ठीक है। सूखा गोला चढ़ाने के बाद आपको लौंग बतासे चढ़ाने हैं और लौंग बतासे चढ़ाने के बाद आपको चढ़ाने हैं तीन नींबू, ठीक है। सात नींबू लेना, तीन नींबू आपको चढ़ाने हैं और चार नींबू आपको अपने घर के मंदिर में ही रख देने हैं। पहले दिन की बता रही हूँ जब आप शुरुआत करेंगे। उसके दूसरे दिन से आपको क्या करना है, एक ही नींबू चढ़ाना है, बाकी चार नींबू आपको रखने हैं अपने घर के मंदिर में। उससे क्या होगा, माता की जो भी शक्ति होगी, आपके घर में मूर्ति फोटो जो भी कुछ है माता की, तो जो भी शक्ति होगी वो आपकी ओर खींचेगी, समझ रहे हैं, आपके शरीर में उसकी ऊर्जा भरेगी। तो ये चार चीज़ें जो जो मैंने बताई हैं, इनमें से तीन नींबू काट के माता को चक्कू से, और नींबू ऐसे काटना कि एकदम बिल्कुल एक दूसरे से थोड़े जुड़े होने चाहिए, ऐसे नहीं कि आप पूरे ही अलग कर दो एक दूसरे से, थोड़े बहुत जुड़े होने चाहिए। और थोड़ा सा उसका रस निचोड़ के माता की जोत पे चढ़ा दें और बाकी जो नींबू बचेगा वो नीचे ही रख दें, ठीक है, जोत के पास ही, ठीक है। जब आप ये चीज़ें चढ़ा देंगे, सबसे पहले आपको सूखा गोला ही चढ़ाना है, उसके बाद नींबू चढ़ाना है और उसके बाद जो मैंने आपको बताया काले तिल और पीली सरसों, इनका क्या करना है आप लोगों को, इनको आपको दोनों को मिक्स कर लेना है, ठीक है। आपको कम से कम बीस बीस रुपए की दोनों चीज़ ले लेनी है और दोनों को एक साथ मिक्स कर लेना है। अब जैसे ही आप इन्हें मिक्स कर लेते हैं तो जो मैं माता काली का मंत्र बताने जा रही हूँ, इस मंत्र को आपको केवल इकतालीस बार बोलना है, ठीक है। और ये जो मंत्र बता रही हूँ, ये माता का मंत्र बहुत पावरफुल है। इस मंत्र से बहुत कार्य सिद्ध होते हैं, बुरी शक्तियाँ दूर होती हैं, क्योंकि ये जो मंत्र है ये माता कामाख्या का है और कामाख्या माता का मंत्र वहीं से आया है जहाँ से मतलब पूरी जादूगिरी चली है, समझ रहे। आज के समय में आपने देखा है हर जगह जादूगिरी चल रही है देवी देवताओं की, जैसे दिल्ली में भी, हरियाणा में भी बहुत जगह हैं जहाँ पे आज के टाइम में चौकी दरबार लगाए जा रहे हैं, लोगों का भला हो रहा है। तो भाई लोगों का भला हो रहा है तो शक्तियों की बदौलत ही हो रहा है। जब ये शक्तियाँ ही नहीं होती तो भला भी कैसे ही होता। तो अब ये सब चीज़ें जब हो रही हैं तो क्यों ना आप भी माता की नौ दिन की ये साधना पूजा करके माता की शक्ति को अपने पास बुलाओ, ठीक है। बुलाने की तो मैं आपको कह दूँ ज़रूरत है ही नहीं, आप अपने आप देख लेना। जब आप ये चीज़ें चढ़ाना शुरू करेंगे और मंत्र बोलना शुरू करेंगे, आप अपनी आंखों से खुद बैठे बैठे चमत्कार देख लेना कि माता आपके पास कैसे खुद आने लगेगी। जैसे ही समझ लो माता आपके पास आने लगेगी, अपने आप ही खुद देखना आपको सब बताना भी शुरू कर देगी। जिस चीज़ों के बारे में आप माता से पूछो करेंगे, वही चीज़ों के बारे में माता आपको बताया करेगी। तो जी अब इन दोनों चीज़ों को मिक्स करने के बाद, काले तिल और ये पीली सरसों को मिक्स करने के बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आप लोगों को इन्हें मिक्स करके इकतालीस बार माता काली के मंत्र को बोलना है। और मंत्र है, सुन लो ध्यान से, ओम क्रीम क्रीम कामाख्या देवी क्रीम क्रीम नमः। ठीक है जी, ये माता का बड़ा प्यारा सा बीज मंत्र है और छोटा सा मंत्र है, आपको एक सेकंड में याद हो जाएगा अगर आप इसे सही से बैठ के याद करें तो। और कुछ लोगों को मैंने पहले भी बताया है, है ना, तो उन लोगों को पहले से याद होगा ये मंत्र, तो वो जल्द से जल्द इस साधना को शुरू करें। नौ दिन तक आपको करनी है। वैसे भी देखिए दोस्तों, जब आप माता की पूजा पाठ करते हैं प्रतिदिन की, तो आपको कितना समय लग जाता है, काफ़ी समय से आप पूजा पाठ करते आ रहे हैं, साल भर महीना कितना हो जाता है, हो जाता है, ठीक है, तब भी आपके पास माता नहीं आती है। तो क्या आप मेरे कहने से ये नौ दिन की पूजा नहीं कर सकते? जब आप इतना साल भर बर्बाद कर रहे तो नौ दिन की भी पूजा मेरे कहने से एक बार करके देखो और ये चीज़ें चढ़ा के देखो। और आपको करना क्या है, जब ये नींबू और ये सूखा गोला आप चढ़ाएंगे कपूर के ऊपर, तो उसी में आपको जोत पर, मतलब अग्यारी पर माता का मंत्र बोल के काले तिल की और पीली सरसों की आहुति देनी है, समझ रहे? जब जब मंत्र बोलेंगे चुटकी भर ये उसमें डालते रहेंगे जोत में, हवन में, जो आप साधना में माता को भोग लगाएंगे अग्यारी पर, उसी अग्यारी में डालते रहेंगे। इकतालीस बार मंत्र बोल के आपकी पूजा हो जाएगी समाप्त। और ये नौ दिन तक कंटिन्यू करनी है, बीच में छोड़नी नहीं है। अगर आप छोड़ेंगे तो आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा, अगर आप इसे पूरा करेंगे तो आप खुद देख लेना माता आपके पास आने लगेगी, आपको सब कुछ हर तरीके से बताना भी शुरू कर देगी, दिखाना भी शुरू कर देगी। तो चलिए भक्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है और आपकी समझ में आ गया होगा। अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, ओम नमः शिवाय, जय माता।